भाई जो पॉडकास्ट इंटरव्यू दिया है उसमें क्या भर भर के झूठ बोला और मैडम की हंसी नहीं रुक रही। मतलब जो ट्रॉमा वाला पोर्शन था उसमें भी उनकी बत्ती सी निकली हुई थी। कैसे कैसे कोई कर सकता है यार उस मोमेंट को याद करके? आप दस साल बाद भी याद करो ना तो वो मोमेंट ऐसा होता है उसमें चाहकर भी आदमी अपने आप को इमोशनली होने से नहीं रोक सकता। और ये बत्ती सी दिखा दिखा के ओवर स्मार्ट बन के ज़्यादा बोल बोल के क्या पॉडकास्ट रिकॉर्ड कराया है। मेरे subscriber कमेंट करके मुझे बोल रहे थे कि पॉडकास्ट अपलोड हो गया, चालू के पॉडकास्ट पर रिएक्शन दो। तो आइए आपके साथ शेयर करते हैं कि उसमें क्या था, क्या झूठ बोले गए थे और कैसे कैसे क्या क्या चीज़ें थी। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दें जिससे कि हमारे आने वाली video की नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिल जाए। पहली बात तो भाई ये इंटरव्यूअर जो है ना बहुत ज़्यादा स्मार्ट है, बहुत ही ज़्यादा। पहले ये रिकॉर्ड करा लिया, शुरुआत में रिकॉर्ड करा लिया और अब पाँच छः महीने हो गए होंगे, कुछ करीबन कुछ महीने हो गए हैं, उसके बाद ये अपलोड करा है, जिससे कि सारी की सारी जो व्यूअर्स हैं वो खाली इनके नहीं आए। क्योंकि बहुत सारे चैनल्स के साथ ऐसा हुआ है कि जब वो चालू के वीडियोस डालते हैं तो वो जो उस पर व्यूज़ आ जाते हैं और फिर उसके बाद जब वो अपने व्यू वीडियोज़ वगैरह डालते हैं तो वो नहीं आते। बहुत सारे ऐसे लोगों के साथ भी हुआ है जो इनके चैनल की एक बार video डाल दी, मतलब इनसे कोलैब करके या इनके पास जाके वीडियोज़ वहाँ पर डाल दी हैं और उसके बाद भर भर के कमेंट्स आ गए हैं, भर भर के video वायरल हो गई है, चल गई है। और उसके बाद जैसे उन्होंने अपना कंटेंट अपलोड करना शुरू किया तो भाई जीरो नील बटा सन्नाटा। तो ऐसे ही इन्होंने सोचा कि मेरे साथ ये सब नहीं हो जाए, तो उससे पहले उन्होंने और जो लोग थे जिनके इंटरव्यू लिए थे या बाद में इंटरव्यू लिए थे उनको पहले अपलोड किया और चालू का अब जाके किया है। उन्होंने भी यही कह के इंटरव्यू दिया है कि मतलब इंट्रो दिया है कि हमारी जो आज के गेस्ट हैं वो ना केवल जो है ऐसे करती हैं और हंसती रहती हैं, हंसती रहती हैं। उनको भी पता है कि इसको हंसने के अलावा आता ही क्या है। दूसरा इंट्रो कि इनकी जो पूरी फैमिली है वो पूरी स्टार से भरी हुई है। स्टार से भरी हुई क्या पूरी फैमिली कहाँ है भाई? इनकी भाई भाभी सेलिब्रिटी थे जिनका इन्होंने आज तक फ़ायदा उठाया है और उन्होंने वो बताया भी है, लेकिन बहुत स्मार्ट हैं। उस बात को भी घुंडला के ये कहा कि नहीं मैं पूरा क्रेडिट मैं उनको नहीं दूंगी, अपने आप को भी क्रेडिट दूंगी क्योंकि मैं रात रात भर बैठ कर ये एडिटिंग करती हूँ, ये सब करती हूँ। तो भाई एडिटिंग तुम नहीं करोगे तो क्या कोई और करेगा? और हाँ, मेरा फ़नी कंटेंट भी तो है ना, फ़नी कंटेंट वो तुम आज तक मेंटेन कर रही हो, आता तुम्हें सब कुछ है क्योंकि तुम ऑफ कैमरा सब कुछ बहुत अच्छा कर लेती हो, लेकिन ऑन कैमरा होते ही तुम्हारी आवाज़ को भी चोट लग जाती है, तुम्हारे हाथ पैरों को भी चोट लग जाती है, जो तुमसे सारे काम बिगड़ जाते हैं। ये एक ऐसी इन्फ्लुएंसर है जो काम बिगाड़ना सिखाती है बच्चों को। सबसे पहला ही झूठ, या तो बहुत कम बोलती हूँ या बहुत ज़्यादा ही बोल देती हूँ। नहीं, कम तो तुम बोलती ही नहीं हो, ज़्यादा ही बोलती हो और ज़रूरत से ज़्यादा बोलती हो, पहली बात। दूसरी बात, तुमने क्या कहा, मुझे इंटरव्यू देने से बहुत डर लगता है। तुम कैमरा शायद तो तुम हो ही नहीं, तुम कैमरे के सामने अपने पर्सनल मोमेंट तक शेयर करती हो, तो तुम कैमरा शायद तो नहीं हो सकती किसी भी एंगल से, तो झूठ तो बोलो ही मत। हाँ, वो एक अलग बात है कि जब सामने वाला तुमसे कुछ इंग्लिश में सवाल पूछ जाए जब तुम ज़रूर घबरा जाती हो। इंट्रो कैसे बनाया? वो इंट्रो ऐसे बनाया कि भाई मुझे शायरी का शौक था इसलिए मैंने इंट्रो बना दिया, और वो शायरी फिर किसी ने नहीं सुनी, टिकटॉक पे थी, टिकटॉक से ही दफन हो गई। फिर वो अपने काम के लिए बताया कि मैं ऐसे करती थी, मुझे वहाँ से कोलैबोरेशन आता था, फिर वो बंद हो गया, फिर लॉकडाउन हो गया, फिर मैंने भाई भाभी के चैप्टर्स लेने शुरू कर दिए। वो नहीं बताएगी कि मैंने एपिसोड पे एपिसोड छापे थे, उनको बिठा बिठा के भाभी झाड़ू पोछा लगा रही हैं, भैया बर्तन धो रहे हैं, तो वो मैंने दिखा दिखा के कैमरा उठा के उनको दिखाया है। लोग देखना चाहेंगे कि सेलिब्रिटी लॉकडाउन में कैसे अपनी ज़िंदगी बिता रहे हैं। वो सब चीज़ें मैंने सेल कर करके मैंने अपना चैनल ग्रो किया है। झूठ मत बोलो, सच बोलो। हाँ, तुमने धक्के खाए होंगे, दो महीने धक्के खाए होंगे, क्योंकि तुमसे काम और तुम्हारी बस की तो वो तो है ही नहीं, क्योंकि तुम तो अपने आप को शहजादी कहलवाती हो, तो तुम्हारे तो बस की काम है ही नहीं। तो भाई तुमने जब देखा इतना लंबा ट्रैवल है, ये है वो है, तो मेहनत करने से तो तुम पहले से घबराती हो, तो इसलिए तुमने वो नौकरी दो महीने में छोड़ दी। अगला सवाल, सवाल बड़े छाँट छाँट के, क्योंकि वो जनाब के दोस्त हैं, तो सवाल जो थे वो बड़े ही छाँट छाँट के जवाब लिए गए। बहुत सारे सवाल थे जिन लोगों पर लोग इनको ट्रोल करते हैं, जिन चीज़ों पर इनको ट्रोल करते हैं, उन पर भी सवाल पूछे जा सकते थे। अब ये क्या है बात कि भाई बहन का रिलेशन कैसा है? ऑब्वियसली वो कैमरे पे सच थोड़ी ना बोलेगी, जो भी बोलेगी वो बनावटी बोलेगी, दिखावे के लिए बोलेगी, हम साथ साथ का नाटक करेगी, सच बताएगी नहीं। वो हमेशा ही वो बताएगी जो लोग सुनना चाहते हैं, वो वो बताएगी जो अब तक दिखाते आ रहे हैं झूठ मूठ का कि फादर फिगर है, पापा की तरह से ये किया वो किया, पहले से बड़प्पन था, ये था, बचपन में ये किया वो किया। तो भाई वो सच थोड़ी ना बोलेगी कैमरे पे, तो सवाल ही गलत था। अब मैडम से कैसा बॉन्ड है, तो भाई वो, वो ऑब्वियसली सेम वही कंडीशन कि भाई कैसे होगा। और हाँ, झूठ बोला इन्होंने कि मैं जब हम मुंबई आए थे तो वो हमें रिसीव करने के लिए आई थी। झूठ क्यों बोल रहे हो? उससे पहले जब आपके पापा बीमार हुए थे और उनको कमर में कोई प्रॉब्लम हुई थी और जब जनाब वहाँ से लीव लेकर गए थे तो मैडम जो है ना साथ में गई थी इनकी, मैडम इनके साथ में गई थी और वहाँ पर देखने के लिए घर पर। तो झूठ तो बिल्कुल भी मत बोलो कि मैडम भोपाल नहीं आई। फिर वो उससे पूछते हैं एज ए क्रिएटर तुम्हें कौन कौन से चैलेंजेस फेस करने पड़े, तो बहुत सारे होते हैं, उसमें कौन सी बड़ी बात है। ये कोई पूछने का सवाल है कि भाई ये हुआ वो हुआ, वो बता रही है कि मेरा मेंटल ट्रॉमा हुआ, मैं ऐसे चली जाती हूँ, मैं क्रिटिसिज्म झेलती हूँ। भाई अगर आप अपने पब्लिक डोमेन पे अपना जो है पर्सनल चीज़ों को शेयर करेंगे, अटपटी चीज़ें दिखाएंगे, सामाजिक तौर से अलग चीज़ें दिखाएंगे, बिल्कुल डिफरेंट चीज़ें दिखाएंगे, वो चीज़ें दिखाएंगे जो समाज को हज़म नहीं हो रही, तो डेफिनेटली जिन चीज़ों को, जिन लोगों को वो चीज़ें हज़म नहीं हो रही, वो तो ऑब्जेक्शन उठाएंगे, सवाल उठाएंगे ही उन चीज़ों पर। फिर उसके मिसकैरेज पे सवाल पूछे गए कि भाई मिसकैरेज पे क्या था, कैसे फेस किया, ये किया वो किया, कि मैं ट्रॉमा में चली गई थी, ये हुआ था वो हुआ था। ये दुख वाली चीज़ है, ये भी कोई पूछने की चीज़ है? मतलब एक जस्ट because emotional एक क्वेश्चन पूछना था तो उसमें यही पूछना था, पूछना था तो ये पूछते कि शादी के लिए कैसे मनाया, love story के लिए कितने सफाई से मना कर गई। बहुत चतर चालू चालू है, बहुत ज़्यादा। कहती वो मेरा कंटेंट है, वो मेरे चैनल पे जाएगा। और वो दो साल होने को आए शादी को, अभी तक तो आया नहीं है। और उससे पहले पूछा था, शादी से पहले पूछा था तो ये कहा था अब तब love story है तो दो लोग साथ में बैठ के बताएं तो ही अच्छा है। और अब इनको टाइम मिलने वाला है नहीं, तो अब ये इनके पास बहुत बड़ा एक्सक्यूज़ है देने के लिए कि भाई अब हम उसमें बिज़ी हैं, रेस्टोरेंट में बिज़ी हैं, मैं घर के काम में बिज़ी हूँ, हमें टाइम नहीं मिल रहा, क्योंकि हमें फुदक फुदक के बार बार हमें रेस्टोरेंट में भागना पड़ता है, फुदक फुदक के हमें घर पर आना पड़ता है, तो भाई इस वजह से जो ना हमें टाइम नहीं मिल रहा, हम आपको love story बता देंगे लेकिन बाद में बताएंगे। और वो love story कभी नहीं बताएंगे। क्यों? क्योंकि नेहा बैठी हुई हैं वेटिंग में, और जैसे इन्होंने love story डाली उधर से नेहा का व्लॉग आएगा और फिर सच का सच और झूठ का झूठ सामने आ जाएगा। अगला सवाल वो पूछते हैं कि क्या तुम जो है वो एंग्री होते हो? हाँ भाई देखो, ये तो हमने पहले बोला, इसका टेंट्रम बहुत बहुत ख़राब है। ये बहुत ज़्यादा गुस्सैल, नकचड़ी, चिड़चिड़ी और बदतमीज़ औरत है। ये बहुत ही बदतमीज़ी से बिहेव करती है। ये कई बार गुस्से में बहुत सारी चीज़ें जो है ना बोल जाती है और यही वजह है कि हमेशा फ़नी जो है वो इससे झुकता है। नहीं तो देखो शौहर है, प्यार भी करता है, हर चीज़ करता है, इसके लिए क्या कुछ नहीं करता, लेकिन उसके बावजूद भी ये उस पर हावी रहती है, उसी से माफ़ी मंगवाती है, सैंडल उठवाना, पैर धुलवाना, सारे काम घर के करवाना, ये सारे काम करवाती है। जस्ट because इसलिए क्योंकि ये कमाती है नहीं, जस्ट because इसलिए कि वो कमाती भी है, प्लस ये गुस्सा नखरा सब कुछ दिखाती है उसको। मैं तो सीधी सादी सी भाषा में कहूँगी क्योंकि उसका जीना हराम कर देती है। दोनों में ज़्यादा फूडी कौन है? मैं। वो तो ऑब्वियस दिखाई देता है, खाता वो भी है, अच्छी खासी डाइट है और बहुत अच्छे से खाता है, लेकिन नहीं, सबसे ज़्यादा उससे भी ज़्यादा खाना ये खाती है। वो अपने रेस्टोरेंट का खाना नहीं खाता, वो खाना घर आके खाता है और ये वहाँ से मंगा मंगा के खाना खाती है। तो ये भी कह रही है कि नहीं देखो कल नहीं खाया था, परसों नहीं खाया था, हमें वहाँ का सारा खाना पसंद है तो हमारा खाने का मन कर रहा था तो इसलिए हम ले आए। ये ना केवल वहाँ पे गई अपनी प्रेजेंस दिखाया, बल्कि ख़रीद के लेकर आई और लाकर घर में खाया, और वो भी अपनी मम्मी को ना देकर। भाई उनका मुँह फूल गया गुप्पा सा कि भाई ये वहाँ से खाना लेकर आई है, इतना अच्छा खाना खुद ने अकेले ने खा लिया, हमें खाने नहीं दिया। ज़्यादा लड़ता कौन है? ये कैसा सवाल है? नहीं, सीधा बोलना, मैं लड़ती हूँ हर बात पे, मैं डोमिनेट करती हूँ, मैं लड़ती ज़्यादा हूँ और सॉरी फनी बोलता है क्योंकि उसी से बुलवाती हूँ मैं। मैं क्यों बोलूँ भाई, मैं तो शहजादी हूँ, मैं कमाती भी हूँ। लेट कौन उठता है? क्योंकि फनी को ज़्यादा सोना होता है और फिर वो कहते हैं कि तुम भी अभी लेट रहे हो। ओ my God, ये भी ऐसे भी होता है भाई। तुम औरत हो घर की, तुम्हें घर के काम देखने हैं, तुम्हें जिम्मेदारियाँ देखनी है, तुम उठो, तुम अपने काम से लगो। उनको सोना है उनको सोने दो, क्योंकि वो दिन रात वहाँ पे मेहनत कर रहे हैं। वो अगर आ जाते हैं घर पर लेट नाइट आते हैं तो तुम कम से कम दिन में अपनी नींद पूरी कर सकते हो, तुम्हारे पास ये ऑप्शन है, उसके पास नहीं है, तो तुम समझती ही नहीं हो। लेकिन नहीं भाई नहीं, इनका तो हिसाब ही अलग है। फनी की बेस्ट क्वालिटी ये है क्योंकि वो अपनी माँ और बेटी और माँ बहन, सॉरी माँ बहन और बीवी से बहुत प्यार करता है। भाई हर कोई करता है, उसमें बेस्ट क्वालिटी क्या है? क्या तुम्हारे भाई जो है वो अपनी बीवी से प्यार नहीं करते? क्या तुम्हारे भाई अपनी माँ से प्यार नहीं करते, अपनी बहन से प्यार नहीं करते? तो उनकी भी बेस्ट क्वालिटी फिर तो वही होगी और हर किसी की भी बेस्ट क्वालिटी होगी। उसके अलावा क्या क्वालिटी है वो बताओ ना। क्या कमाता है, क्या गुड लुकिंग है, क्या हाइजीनिक पर्सन है, क्या अच्छी आदत है, माँ बाप के लिए क्या करता है? ना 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 ना, वो ऐसा कुछ नहीं है। love story के बारे में बोला तो नहीं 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 नहीं, वो मेरा कंटेंट है, वो मेरा कंटेंट है, वो मैं अपने चैनल पे ही अपलोड करूँगी, जो कि कभी नहीं होने वाली है। शादी से पहले और शादी के बाद क्या चेंजेस आए लाइफ में? कुछ भी नहीं, मैं खुद जवाब दे रही हूँ, कुछ भी चेंजेस नहीं आए। क्यों? क्योंकि पहले भी यहीं रहती थी अपनी मम्मी के पास और अभी भी यहीं रहती है अपनी मम्मी के पास। हाँ, बस अपने पति को ले आई है यहाँ पर और फुल टू उससे उस पर डिपेंडेंट हो गई, उससे सारा काम करा लिया है, उसके साथ घूमना फिरना ये सब बढ़ा दिया और भाई भाभी से लड़ाई झगड़ा मोल ले लिया है। ये तो चेंजेस जरूर आए हैं। और देखो कितना बड़ा चेंज बताया है जो दुनिया में कभी भी नहीं आया होगा, वो इसकी लाइफ में चेंज आया है। बाकी तो किसी की में होता ही नहीं होगा कि दो अम्मी पापा हो जाते हैं तो दो सास ससुर, दो मम्मी पापा, दो जो है वो सब हो जाते हैं, दो फैमिली हो जाती है। वाह, कितना नया और यूनिक आइडिया बताया और कितनी नई बात बताई है कि शायद मेरे subscriber ओं को भी ये बात नहीं पता होगा कि शादी के बाद इतना चेंज आता है कि दो अम्मी हो जाती हैं, दो पापा हो जाते हैं। वाह चालू, अभी क्लैपिंग मिलनी चाहिए आपको। ऑब्वियसली आपसे यही उम्मीद की जा सकती थी कि आप ज़्यादा बोलोगे और ऐसे ही बोलोगे। सबको माइंड में रख के चलना पड़ता है, एक चीज़ नहीं हो सकती। और तुम सबको माइंड में कब रखती हो? तुम सिर्फ अपनी फैमिली को माइंड में रखती हो। और फ़नी को भी माइंड में यही बिठा दिया है कि सिर्फ मेरी फैमिली फैमिली है, बाकी कोई फैमिली नहीं है, मुदाहा से तो कोई मतलब ही नहीं है। और अब तो बिल्कुल कोई मतलब होने वाला नहीं है, क्योंकि अब रेस्टोरेंट खुल गया तो अब तो बिल्कुल जाने वाले नहीं है। अब तो बहुत बड़ा एक्सक्यूज़ है, काम है, हम नहीं आ सकते। मेरे इन लॉज हैं, उनको पता है कि भाई यहाँ काम है इसलिए यहाँ रहते हो, तो मेरी लाइफ में ज़्यादा चेंजेस नहीं आए। भाई तुम्हारी लाइफ में चेंजेस आने ही नहीं थे, ये पहले से ही प्री प्लान था, प्री डिसाइडेड था, क्योंकि तुमने मकान ही यहाँ पे इसलिए लिया था क्योंकि तुम्हें यहीं रहना था। और यही रीज़न था, मेन खास रीज़न यही था कि आपकी ननद और आपकी सास जो है ससुर वो शादी के लिए नहीं मान रहे थे, क्योंकि उनको पता है कि उनका बेटा नाकारा है, निखट्टू है, नल्ला है, काम नहीं करता, जो भी कुछ है, लेकिन एटलीस्ट उनके सामने वहाँ रहता था, उनके हारी बीमारी दुख सुख में साथ तो रहता था। लेकिन अब वो भी उससे उनसे छिन गया है ना, काम काम, काम नहीं करता था। अब ऐसे काम का भी क्या मतलब है कि अगर वो जॉब कर रहा है, काम कर रहा है या रेस्टोरेंट चला रहा है, तो अगर आपने माँ बाप के दुख सुख में उनके साथ नहीं है, उनको तकलीफ़ में उनको दवाइयाँ देने के लिए उनके पास नहीं है, तो फिर ऐसे भी कमाई से या ऐसे भी अपने पैरों पे खड़े होने से उनको क्या फ़ायदा है माँ बाप को? फ़ायदा तो सारा तुम्हारा ही है भाई। तो अपने ऑडियंस को बस मैं यही जो है मैसेज देना चाहूँगी कि लाइफ में जो ना खुश रहना, बेबी जैसी आवाज़ निकाल के बिल्कुल बात मत करना, आवाज़ को बिल्कुल भी चोट मत लगा लेना, घबराहट बिल्कुल मत करना, हर टाइम ये मत बताना मेरे को ये हो रहा है फ्रेंड्स, मैं एक भी काम सही से नहीं कर पाती हूँ फ्रेंड्स, मुझसे ये नहीं हो रहा, फ़नी ये कैसे होगा, फ़नी वो कैसे होगा, अल्लाह ये हो गया। तो ये सारी चीज़ें पहले तुम खुद करना छोड़ दो और फिर किसी को सीख दो, अच्छी सीख दो, इन्फ्लुएंसर होने के नाते अच्छी सीख दो आने वाली जनरेशन को भी, और जो तुम्हें देख रही है तुम्हारे साथ की जनरेशन उनको भी। गलत चीज़ें ना सिखाओ, ना सीखो, ना खुद उसके उसके उसको इतना बढ़ावा दो। खुश रहो, खुश रहो, खुद कह भी रही है और फिर ये भी कह रही है सच में खुश रहना बहुत। भाई डिसाइड तो कर लो तुम्हें, तुम अच्छा एक्चुअली होमवर्क नहीं कर कर आई हो इस पॉडकास्ट के लिए कि तुम्हें क्या बोलना था, कैसे बोलना था। क्वेश्चन पहले ले लेती तो रट के आ जाती उनको कि एटलीस्ट कम से कम पॉडकास्ट तो अच्छा बना लेती। चलिए भाई ये था मेरा रिएक्शन, I hope आपको पसंद आया हो। बहुत ज़्यादा कुछ खास इसमें मुझे लगा नहीं था कि कुछ ऐसे पॉइंट्स है, क्योंकि रटे रटाए तोते की तरह से ये रट कर आ गई है और वो सारी बातें इनको कैमरे पर बोलनी है तो हंड्रेड परसेंट झूठी बोलनी है, कोई भी एक सही जवाब इसको देना ही नहीं है। सवाल भी बहुत मैनिपुलेटेड थे, तो इसलिए मुझे तो उसमें कोई ऐसा कोई खास लगा नहीं। I hope आपको पसंद आया हो, पसंद आया हो तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आया तो subscribe कीजिएगा। मिलती हूँ एक और अच्छी सी video के साथ, टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।